हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel engineering dot in पर। दोस्तों, यहाँ पर RGPV का एक नोटिस आया है जो स्पेशली फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, तो आप प्लीज़ इसे मिस ना करें और इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, यदि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और आपने जो एग्ज़ाम दिया था अपनी फर्स्ट सेम की, जो आपकी एग्ज़ाम हुई थी एक अप्रैल से लेकर सोलह अप्रैल 2021 तक, तो आपके लिए फिर से एक चांस मिला है। यदि आप कम नंबर आए होंगे यदि आपके फर्स्ट सेम में, या आप एब्सेंट रहे होंगे या किसी कारणवश, हो सकता है आपका सिस्टम ख़राब रहा हो या मोबाइल ऐप काम नहीं किया हो या सर्वर इशू रहा हो, तो आप कभी किसी कारणवश यदि आप एग्ज़ाम ना दे पाए हो तो आपके लिए एक और मौका यहाँ पे RGPV ने यहाँ पर नोटिस किया है और आपके लिए यहाँ पे फिर से एक चांस आपको दे रहा है। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आपका एक मई को आया है, यहाँ पे एक मई 2021 को, जिसमें डायरेक्ट बात की गई है आपकी एग्ज़ाम की, जिसमें लिखा है कि एक अप्रैल से 16 अप्रैल 2021 तक आयोजित प्रथम सेमेस्टर के अनुपस्थित या कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को परीक्षा का एक और अवसर प्रदान करने हेतु ये जो नोटिफिकेशन आया है। तो इसके बारे में डिटेल में हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे बात की गई कि जो आपकी फर्स्ट ईयर की जो एग्ज़ाम हुई थी एक से लेकर सोलह अप्रैल के बीच, जिसमें आपकी एमसीक्यू बेस्ड आपकी ऑनलाइन एग्ज़ाम हुई थी। और यदि यहाँ पे लिखा है कि ऐसे विद्यार्थी जो किसी कारणवश आवेदन फॉर्म नहीं भर पाए थे या जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया था या सर्वर आई सर्वर इशू था उनके साथ, या फिर कभी इनकी जो एग्ज़ाम आईडी थी, रजिस्ट्रेशन आईडी, उसमें क्वेश्चन पेपर नहीं आ पाए थे, या किसी कारणवश आपका इंटरनेट की समस्या की वजह से आपका जो एग्ज़ाम था वो कैंसिल हो गया था, तो आप सभी फिर से एग्ज़ाम आपको, आपके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट कराई जा रही है। जो एक और बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिनके फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेम में नंबर कम आया है, जैसे कि सत्तर नंबर का जो आपका क्वेश्चन पेपर होता है उसमें से यदि ज़ीरो से इक्कीस अंक प्राप्त हुए होंगे आपके, यदि आपके कम नंबर आए होंगे तो आपके लिए भी यहाँ पे आपके लिए फिर से यहाँ पे एग्ज़ाम कंडक्ट कराई है RGPV ने। तो इसमें सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं देना है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं देना है, सिर्फ लिमिटेड स्टूडेंट जिनका यहाँ पे इस पीडीएफ में जिनका नाम लिखा हुआ है उन्हीं स्टूडेंट्स को यहाँ पे एग्ज़ाम देने का अवसर यहाँ पे प्रदान किया जा रहा है। तो हम इसमें आपको बताएंगे कि आपको ये पीडीएफ डाउनलोड कैसे करनी है और आपको कहाँ पे आपके अपनी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, किस स्टूडेंट्स को आपको पेपर देना है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है कि कम या अनुपस्थित जो विद्यार्थी थे उनकी सूची यहाँ पे इस पोर्टल में अपलोड की गई है। तो वो सभी की जो आपकी सूची है वो हम आपको इस पीडीएफ में दिखाएंगे। जैसे कि इसमें लिखा गया है कि जो आपकी एग्ज़ाम जो होने वाली है वो आपकी 10 मई से लेके 13 मई के बीच में होगी, 10 मई से लेके 13 मई 2021 के बीच में होगी, जो दो शिफ्ट में होगी, जिसमें जो पहली शिफ्ट है आपकी वो 11 बजे से 1 बजे के बीच में होगी और जो आपकी सेकंड शिफ्ट होगी वो 3 बजे से 5 बजे के बीच में होगी। जो एग्ज़ाम होगी आपकी वो ऑनलाइन होगी और एमसीक्यू बेस्ड होगी, मतलब पुराने पैटर्न पे ही बेस्ड होगी। ठीक है, तो फ्रेंड्स यदि आप किसी कारणवश यदि आप एग्ज़ाम ना दे पाए हो तो प्लीज़ आप इस बार एग्ज़ाम दे सकते हो।
और बहुत से स्टूडेंट जिनके नंबर जीरो से इक्कीस के बीच प्राप्त हुए हो या जिनके नंबर कम आए हो तो उनकी लिस्ट यहाँ पे आपको दिखाई जा रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कॉलेज वाइज यहाँ पे लिस्ट जारी किया है RGPV ने। जैसे कि बात करते हैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज अशोकनगर की, तो यहाँ पे लिस्ट में देखिए आप, जैसे कि अभिषेक शर्मा का नाम लिखा हुआ है, जिसके अप्लाइड मैकेनिक्स बैक है, डबल ई एस बैक है, computer science, computer intro to computer और ईडी इनका रुका हुआ है। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं सभी कॉलेज की आप लिस्ट जारी किया हुआ है। अशोक नगर, नगर की आपने देख लिया। इसी प्रकार से ये गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज बालाघाट की लिस्ट है, जहाँ पे अमन, आशुतोष और बहुत से स्टूडेंट्स की ईडी रुकी हुई है। इसी प्रकार से जैसे आप यहाँ पे स्क्रॉल करते जाओगे तो यहाँ पे सभी कॉलेज, मध्य प्रदेश के जितने भी कॉलेज है, चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, सभी की लिस्ट यहाँ पे जारी की गई है। और जिनका भी नाम इस लिस्ट में है उन्हीं को आपको एग्ज़ाम देना है। यदि आप एग्ज़ाम ना दे पाए तो ये आपका अंतिम अवसर है, आपका बैक लग सकती है, आप वंचित हो सकते एग्ज़ाम में पास होने से। तो आप इस पीडीएफ को ज़रूर देखें। हमारी ये जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी, या फिर आप RGPV पोर्टल से भी इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आपके मन में कोई डाउट रहा तो आप हमें कमेंट करके, आप हमें हमारे चैनल पे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्रेंड्स, हम जल्द ही आपके लिए फर्स्ट ईयर के लिए और सेकेंड ईयर के लिए जल्द ही क्लास, ऑनलाइन क्लासेस लाने वाले हैं। तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और कोई भी डाउट हुआ तो आप हमें इंस्टाग्राम पे या हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप हमसे क्वेश्चन करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप तैयार रहिए एग्ज़ाम के लिए। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। आई होप फ्रेंड्स आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thank you.